स्वागत है एक बार फिर से Nifty bank nifty के प्रिडिक्शंस वीडियो में। कल है फ्राइडे। फ्राइडे के दिन हम लोगों को किस तरह से ट्रेडिंग करना है Nifty और bank nifty में, एक इंट्राडे ट्रेडर, डे ट्रेडर कहाँ पे एंट्री कहाँ पे एग्जिट का लेवल्स निकल के आ रहा है Nifty में और bank nifty में, बारी बारी से समझेंगे। अगर पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, क्योंकि आपका भाई डेली इस तरह के वीडियोज़ लाएगा और मंडे से लाइव भी आने वाला हूँ। अभी मैं आप लोगों को एक चीज़ और बता दूं कि दोस्तों व्हाट्सएप पर हमने नया चैनल ओपन कर लिया है, तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। तो चलिए समझते हैं पहले Nifty को आसान शब्दों में कि हमारा क्या लेवल है, उसके बाद हम लोग bank nifty का भी लेवल्स देखेंगे। तो आप एक Option trader है तो ये चैनल और ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। देखिए Nifty और bank nifty के प्रिडिक्शन करने से पहले, लेवल को समझने से पहले हमें सारे संकेतों को समझना बहुत ज़रूरी होता है और उसे ट्रैक करते रहना बहुत ज़रूरी होता है। आप लोग अगर IOFS Hindi के सब्सक्राइबर हैं, व्यूअर हैं, तो आप लोगों को मैंने बताया है कि क्या-क्या संकेत है हमारे equity market, option market, future market, जिसके संकेतों के बल पर हमारा मार्केट जो है रिएक्ट करता है। इसमें सबसे पहले मैंने आप लोगों को क्रूड ऑयल के बारे में बताया। देखो क्रूड ऑयल अभी नेगेटिव चल रहा है, हालांकि थोड़ा सा बाउंस बैक लिया है, लेकिन ठीक ठाक, मतलब अभी भी नेगेटिव ही मानेंगे। दूसरा मैंने डॉलर इंडेक्स तो अभी रिकॉर्ड स्तर पे है, नेगेटिव ही मानेंगे, 106 डॉलर पर अभी चल रहा है डॉलर इंडेक्स। उसके बाद अगर हम तीसरा मानेंगे बॉन्ड यील्ड, यूएस डॉलर जो है, यूएस का जो है 10 ईयर का बॉन्ड यील्ड, वो भी अभी चल रहा है माइनस में अपने 16-17 साल के रिकॉर्ड स्तर पे, यानी कि जो बॉन्ड यील्ड का इंटरेस्ट रेट है ना वो बढ़ा हुआ है। तो ये भी हमारे लिए नेगेटिव है, हमारे इक्विटी मार्केट के लिए नेगेटिव है। उसके बाद संकेत अगर हम देखें एफ आईज़ का, तो वो भी बिकवाली कर रहा है, ठीक है। उसके बाद अगर हम देखें अमेरिकन मार्केट का, तो डाउ फ्यूचर तो चलो ठीक ठाक है, बट क्या करना है हमें, अमेरिकन मार्केट जब 7:30 बजे ओपन होता है ना, उसके बाद वहाँ देखेंगे कि किस तरह से मूड माहौल है। अब वहाँ पे किस तरह से मूड माहौल होगा उसके बेसिस पे ही हमारा गिफ्ट Nifty में F I D I trade करेंगे, तो वहाँ से हमें कॉज मिलेगा, फिर हम लोग गैप अप या गैप डाउन होंगे। तो ज़्यादातर चांसेस है जो है वो है नेगेटिव का, तो हम लोग नेगेटिव के ऊपर ज़्यादा ध्यान देंगे और पॉजिटिव के ऊपर थोड़ा ध्यान कम देंगे। तो अभी हम लोगों को समझना क्या है कि लेवल्स क्या है गैप अप या गैप डाउन के बाद। तो चलते हैं बारी बारी से Nifty और bank nifty का समझते हैं। मार्केट में कहाँ पे लो था, ये वाला लो था ना आपकी, आपको अभी क्या हुआ मार्केट में, मैं क्या करता हूँ एक ट्रेंड लाइन लेता हूँ, ज़रा ध्यान से समझिएगा क्योंकि मैं बहुत अच्छे से और सरल तरीके से समझाना चाहता हूँ। देखो ये मैं इसको ट्रेंड लाइन यहाँ पे ड्रॉ करने की कोशिश करता हूँ, आप लोग ज़रा ध्यान से समझिएगा, ठीक है। देखो ये मेरा क्लोजिंग का ट्रेंड लाइन में देख, क्लोजिंग पे ट्रेंड लाइन डालता हूँ, ठीक है। अभी देखो मार्केट अगर इसको कल के दिन अगर ब्रेक कर दे नीचे के साइड, तो फिर यहाँ से बड़ी मूव आएगी कि नहीं आएगी। और वैसे भी आपको पता है मार्केट में सेंटीमेंट क्या है, सेंटीमेंट है पूरा सा बेरिश, लोगों का ट्रेंड बेरिश है।
ग्लोबली बेरिश है, मार्केट का ऑल सेंटीमेंट क्या है, बेरिश है, ठीक है। तो वैसे भी देख लो अभी कल है क्या मार्केट अगर इसके नीचे ब्रेकआउट दे देता है ना इस ट्रेड लाइन के नीचे, तो फिर हमें ये जो लेवल है ना अगले एक दो दिनों में देखने को मिल सकता है। और ये लेवल आपका कौन सा है, ये है आपका उन्नीस हज़ार टू फिफ्टी का लेवल, ठीक है। तो ध्यान से ट्रेडिंग करिएगा और आप हमारे व्हाट्सएप चैनल को ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा और टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लीजिएगा, बिल्कुल फ्री है, हर चीज़ फ्री है, मैं वहाँ पे फ्री आप लोगों के साथ डिस्कस करता रहता हूँ, ठीक है। तो हमें सिंपल करना क्या है कल के ट्रेडिंग में, वनडे के चार्ट पे हमें सिंपल और आसान शब्दों में दिख रहा है मार्केट का ट्रेंड। आज का इतना बड़ा गिरावट जो है काफ़ी मतलब कहते हैं ना मूड ख़राब कर देने वाला था, बहुत बड़ी गिरावट है एक दिन के हिसाब से। आपको देख सकते हो ये वाला जो आपका एक सपोर्ट लाइन था उसको भी ब्रेक करके मार्केट जो है एक्सपायरी के दिन यहाँ पे गिरा है। तो हमें कुछ नहीं करना है, हमें ध्यान से समझना है कि कल के दिन हमें लेवल क्या रखना है और किस जगह पे हमें एंट्री करना चाहिए, कौन से स्ट्राइक प्राइस में, राइट। दोस्तों पंद्रह मिनट के चार्ट पर आ चुके हैं। Nifty में सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, आज का टॉप और आज का लो उसको मार्क करते हैं। तो हम सिंपल यहाँ से एक टूल लेंगे, हॉरिजेंटल लाइन, और ये जो है मेरा आज का जो है टॉप हो गया और मेरा आज का जो है लो कहाँ पे रखना है उसको भी मैं आप लोगों के सामने कर देता हूँ। देखो आज का जो लो है ये आपका है, ठीक है। तो ये जो लो है इसको मैं कर देता हूँ ग्रीन कलर में, राइट। चलो अब मैं इसको थोड़ा सा थोड़ा सा छोटा करके मैं इसको थोड़ा सा जूम इन करता हूँ। देखो अब ध्यान से समझना है। कल है फ्राइडे, उसके बाद फिर दो दिनों की छुट्टी है, ठीक है। वैसे सेटलमेंट जो है हॉलीडे है कल भी, आज भी सेटलमेंट हॉलीडे था, कल भी सेटलमेंट हॉलीडे है। अगर आपका जो प्रॉफिट वगैरह हुआ या विड्रॉल वगैरह करना चाहते हैं वो सीधा मंडे को होगा, ध्यान से समझिएगा। तो अभी हमें क्या करना है, देखो लास्ट टाइम में आपको लास्ट पंद्रह मिनट का कैंडल क्या दिखा रहा है, बाइंग दिखा रहा है, लेकिन ये बाइंग नहीं था, यहाँ पे शॉर्ट कवरिंग में इसको कहूँगा, क्योंकि मार्केट जब इस रेंज में नीचे आ रहा है ना तो नीचे नीचे लेवल पे बहुत सारे ऐसे लोग हैं ना कि चलो कुछ अपना पार्शियल बुकिंग करके डे एंड करते हैं। तो कल के दिन अगर देखो गैप अप हुआ, वैसे सारे संकेत तो नेगेटिव है, तो ज़्यादातर चांसेस मार्केट में क्या है, मार्केट कहीं भी ओपन हो हमें क्या करना है, हमें इंतज़ार करना है राइज का, मतलब टॉप का, ठीक है। देखो मार्केट क्लोजिंग है उन्नीस हज़ार पाँच सौ पचास के आसपास। अभी हम करेंगे क्या, मार्केट अगर कल गैप अप होता है, सबसे पहले ध्यान से समझिएगा, गैप अप होता है उन्नीस हज़ार छः सौ दस छः सौ पच्चीस के रेंज में, ठीक है। तो देखो यहाँ पे ना दो तरह से ट्रेड बनता है। अगर उन्नीस हज़ार छः सौ के ऊपर अगर टिक जाता है Nifty, टिक जाता है ना, सस्टेन कर जाता है, पंद्रह बीस मिनट आपको देखना पड़ेगा, क्योंकि ट्रेडिंग तो है स्किल और पेशेंस का, ऐसा थोड़ी है कि आप मतलब वो क्या कहते हैं, फटाफट जो भी मिले ट्रेड ले लेना है, नहीं, पेशेंस रखोगे तो ट्रेड बनेगा। तो हमें फिर पेशेंस रखना होगा पंद्रह बीस मिनट की उन्नीस हज़ार छः सौ के ऊपर टिक जाए तो फिर हम उन्नीस हज़ार छः सौ का एट द मनी का एक कॉल ले लेंगे आराम से। उन्नीस हज़ार छः सौ पैंतीस, छः सौ पचपन एंड छः सौ पचासी आप जो है ये छोटा छोटा टारगेट को रखना। दूसरा सिनेरियो बनता क्या है गैप अप के बाद कि उन्नीस हज़ार छः सौ के ऊपर अगर नहीं टिकता है तो आपको क्या करना है, सिंपल भाषा में समझिएगा, उन्नीस हज़ार छः सौ के नीचे जैसे ही एक पाँच मिनट का कैंडल बना, दूसरा कैंडल जैसे ही इस पाँच मिनट के कैंडल के ब्रेक दिया, हम ले लेंगे यहाँ पे पुट में एंट्री। स्ट्राइक प्राइस कौन रखेंगे हम, हम रखेंगे यहाँ पे उन्नीस हज़ार सात सौ का इन द मनी, क्योंकि पुट है अगर गिरेगा तो प्राइस जो है हमें गेन ज़्यादा देगा पुट में, क्योंकि यहाँ पे डेल्टा में ज़्यादा मिलेगा, तो इसलिए इन द मनी में रहेंगे। टारगेट हमारा रहेगा पहला उन्नीस हज़ार पाँच सौ पैंसठ का, दूसरा रहेगा उन्नीस हज़ार पाँच सौ पैंतालीस का एंड उन्नीस हज़ार पाँच सौ पच्चीस का। छोटा छोटा टारगेट है, अपने हिसाब से मार्केट में देखकर प्रॉफिट बुक कर लीजिएगा। तो गैप डाउन में हम क्या करेंगे, ध्यान से समझना है, उन्नीस हज़ार पाँच सौ के रेंज में हम ओपन होते हुए देखेंगे। वैसे आप अगर उन्नीस हज़ार पाँच सौ के ऑप्शन चेन में देखोगे तो अच्छा खासा पुट राइटर पुट राइटिंग करके बैठा हुआ है। तो एक बार अगर उन्नीस हज़ार पाँच सौ पचपन में जैसे क्लोजिंग है, उन्नीस हज़ार पाँच सौ पच्चीस, पाँच सौ बीस के आसपास खुलता है, तो यहाँ पर हम उन्नीस हज़ार पाँच सौ के रेंज में एक बार हम कॉल पहला टाइम में, पहला जो ओपनिंग होता है ना, उस टाइम में अगर उन्नीस हज़ार पाँच सौ के आसपास मिले तो हम एक उन्नीस हज़ार पाँच सौ का एट द मनी का कॉल ले सकते हैं। टारगेट हम रखेंगे उन्नीस हज़ार पाँच सौ पैंतीस, उन्नीस हज़ार पाँच सौ पचपन का जो आज का क्लोजिंग है, ठीक है। उसके बाद हम मार्केट का फिर मूड माहौल देख के आगे का प्लान करेंगे। अभी हम लोग समझते हैं मार्केट में bank nifty का क्या मूड माहौल और क्या लेवल रहने वाला है कल एक इंट्राडे ट्रेडर के लिए। ठीक है, पंद्रह मिनट के चार्ट के ऊपर है। देखो सबसे पहले मैं ना एक ट्रेन लाइन आप लोगों को दिखाना चाहता हूँ, पहले से मैंने लगा रखा है। मैंने यहाँ से एक ट्रेन लाइन लिया है फिफ्टीन मिनट के चार्ट पे, यहाँ पे मैंने इसको देखा, यहाँ पे देखो अभी अगर मैं इसको एक सपोर्ट लाइन से अगर टच करता हूँ तो आप देखोगे कि इस जगह ये जो है इस जगह पे टच होता हुआ दिख रहा है। सपोर्ट मेरा जो है आज का ये लो है, क्योंकि मैं अपने लो को जो है आज का ही मेंशन करूंगा यहाँ पे, जो मेरा आज का लो है इस लो को लेकर ही चलना है मुझे कल डे ट्रेडर के लिए, इंट्राडे ट्रेडिंग में, राइट। तो हमें देखो क्या करना है, मैं थोड़ा इसको जूम कर देता हूँ, ठीक है। इस तरह से हमारा स्ट्रक्चर बन के रेडी है। तो कल क्या है, हमें गैप अप या गैप डाउन, क्योंकि वैसे तो ऑलरेडी आप लोगों को पता है कि बेरिश सेंटीमेंट है, ट्रेंड बेरिश है, तो इन सब चीज़ों में हमें ज़्यादातर जो है ट्रेड ढूंढना है पुट साइड में एज ए ऑप्शन बायर। अगर सेलर हो तो हम कॉल सेल के तरफ जाएंगे। तो हमें करना क्या है, गैप अप या गैप डाउन। ये हमें जो ट्रेंड लाइन मैंने दिया है ना, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट कल रोल प्ले करने वाला है। क्यों? क्योंकि इस ट्रेंड लाइन के ऊपर क्या है कि एक बड़ी मूवमेंट आएगी, चाहे वो नीचे के साइड में हो सपोर्ट को ब्रेक करने के ऊपर या फिर इसके ऊपर।
तो हमें ध्यान से समझना है कि कल के दिन अगर गैप अप होता है तो अभी कहाँ पे क्लोजिंग है, चौवालीस हज़ार तीन सौ के रेंज में, तो हमें ऊपर में चौवालीस हज़ार पाँच सौ एक अच्छा सा रेजिस्टेंस जो है अभी बन चुका है ऑप्शन चेन के अनुसार। और हमारा जो है यहाँ पे जो है देखो मार्केट अगर किस जगह पे ओपन होता है तो ये जो है आपका यहाँ पे आएगा, तो ये भी आपका लगभग चौवालीस हज़ार पाँच सौ पच्चीस, चौवालीस हज़ार पाँच सौ पचहत्तर, ये जो रेंज है ये bank nifty को अभी जो है ये जो नया सीरीज कल से चालू हो रहा है ना वीकली, उसमें चौवालीस हज़ार चार सौ, पाँच सौ पच्चीस, पाँच सौ पचहत्तर जो रेंज जो है ना वो एक अच्छा रेजिस्टेंस का होने वाला है। तो हमें ध्यान देना है कि अगर इसके ऊपर ब्रेकआउट देता है ना और थोड़ा सा सस्टेन करता है तब हम, हम यहाँ पे कॉल बाय कर सकते हैं चौवालीस हज़ार पाँच सौ का, ठीक है। और वहाँ से हम लोग चौवालीस हज़ार सात सौ पचास, चौवालीस हज़ार आठ सौ पच्चीस, ये जो है हमारा टारगेट बन सकता है कल के दिन अगर चौवालीस हज़ार पाँच सौ के ऊपर ब्रेक आउट देता है तो गैप अप के बाद। लेकिन अगर नहीं, हम देखेंगे चौवालीस हज़ार पाँच सौ के रेंज में जाता है तो वहाँ से हम एक रिस्क ले सकते हैं पुट जो है यहाँ से बाय करके, क्योंकि मार्केट देखो सेंटीमेंट डाउन है तो हम चौवालीस हज़ार अगर मान लो कि तीन सौ है, चौवालीस हज़ार पाँच सौ के रेंज में गैप अप ओपन होता है तो अगर चौवालीस हज़ार पाँच सौ के ऊपर पाँच सौ पच्चीस, पाँच सौ पचहत्तर के रेंज में टिक गया इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करके, तो फिर हम वहाँ से कॉल जा सकते हैं, ठीक है, समझ गए। दूसरा सिनेरियो कि अगर रेजिस्टेंस बना दिया, रेजिस्टेंस क्रिएट कर दिया चौवालीस हज़ार पाँच सौ पच्चीस, पाँच सौ पैंसठ, पचहत्तर, ठीक है, तो वहाँ से हम पुट बाय कर सकते हैं। कौन सा, चौवालीस हज़ार पाँच सौ आप ले लो, कोई दिक्कत नहीं है, चौवालीस हज़ार पाँच सौ का पुट आप बाय कर लो। वहाँ पे हम क्या करेंगे, टारगेट हमारा सेटिंग रहेगा चौवालीस हज़ार चार सौ पचहत्तर का एक छोटा सा, चौवालीस हज़ार चार सौ पच्चीस का एक मीडियम सा, चौवालीस हज़ार तीन सौ पच्चीस, ये टारगेट हमें देखने को मिल सकता है। एक बार की चौवालीस हज़ार तीन सौ पच्चीस, चौवालीस हज़ार दो सौ पचास के रेंज में आएगा तो वहाँ से फिर बाइंग आ सकता है, ठीक है, क्योंकि वो हमारा जो है लो बन जाता है, ये वाला रेंज जो मैंने आपको लो अभी बताया है, ये वाला रेंज फिर हमारा बाई का बन सकता है। तो इस तरह से हम गैप अप के बाद की ट्रेडिंग स्ट्रेटजी रखेंगे। आई होप आपको समझ में आया होगा। अभी देखो दूसरा सिनेरियो गैप डाउन होता है, तो अगर इस ट्रेंड लाइन के आज का लो, आज का जो लो है ना, इसके नीचे अगर खुलता है तो हम देखेंगे पहला पाँच मिनट। मैं आपको गैप डाउन के बात कर रहा हूँ, गैप डाउन में ध्यान से मेक एंड ब्रेक वाला जो है ट्रेडिंग होने वाली है। क्या करेंगे, पाँच मिनट वेट करेंगे, ध्यान से समझिएगा, ये हमारी स्ट्रेटजी है। पाँच मिनट वेट करेंगे, अगर रेड कैंडल बना, मतलब रेड कैंडल का मतलब बिकवाली वाला, तो रेड कैंडल के पहले पाँच मिनट के ऊपर जो ब्रेकआउट देगा वहाँ पे हम पुट ले लेंगे, ठीक है। और अगर ग्रीन कैंडल पहले पाँच मिनट गैप डाउन के बाद बना और इसके ऊपर ब्रेकआउट देता है ग्रीन कैंडल के साथ, तब यहाँ से कॉल में एंट्री लेंगे। ये सिंपल कल गैप डाउन के बाद bank nifty में स्ट्रेटजी रखनी है। आई होप आपको अच्छे से समझ में आया होगा। प्लीज़ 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 लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और व्हाट्सएप चैनल को ज़रूर फॉलो करिए। अगर टेलीग्राम अभी तक ज्वाइन नहीं किए हैं तो उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। थैंक यू, जय हिंद।